8.3 से मैं कोई एग्जाम्पल पिक कर लेता हूँ Hyperbola की। अच्छा स्टूडेंट मुझसे बुक का भी पूछ रहे थे, मैंने बहुत दफ़ा ये सवाल मुझसे पूछा गया, मैंने बहुत दफ़ा आप लोगों को बताया NED के लिए बुक की ज़रूरत नहीं है आपको। आप जो मैं कोर्स करवा रहा हूँ, और चलो मैथ तो आप मुझसे कर रहे हो, आप लोग बोल दोगे सर आपके नोट्स हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री अगर आप कहीं से नहीं तैयारी कर रहे हो आप खुद कर सकते हो। आपने जो पढ़ा हुआ है की पॉइंट्स बनाओ, सही है, उसके बाद MCQs आपने सॉल्व करने हैं। MCQs priority बाद में रखो, MCQs के पीछे क्यों पड़े रहते हो? जो आपकी थ्योरी है, मेरा फोकस देखो थ्योरी होता है, उसके बाद मैं MCQs points करवा रहा होता हूँ। तो थ्योरी अपनी पक्की करो सही तरीके से, फॉर्मूले, कॉन्सेप्ट, हर चीज़ आपको आती हो। ये मैं फिजिक्स केमिस्ट्री की बात कर रहा हूँ, मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, वो तो फॉलो करो। जब आप कर लो उसके बाद आप एक बुक ले लो। अब कौन सी बुक? कोई भी बुक, जैसे NED के पास पेपर मिल गया उसको आप सॉल्व कर लो। अच्छा नॉर्मल कुछ गाइड्स ऐसे होती हैं, जैसे मैं अपने स्टूडेंट को रिकमेंड करता हूँ, मुझे अच्छी लगती है वो गाइड, मोहम्मद सऊद की है वो I guess किसी गवर्नमेंट कॉलेज के टीचर भी हैं वो, उनकी गाइड काफ़ी अच्छी है। तो उन्होंने MCQs लिखे हुए होते हैं पूरे हर चैप्टर के स्टार्ट में या एंड पे, तो आप वो वाले MCQ solve करो, वो गाइड ले लो। तो कोई भी जनरल बुक ले लो। इसी तरह अगर आप किसी सेंटर में तैयारी कर रहे हो वो आपको बुक देंगे, उसके अंदर MCQs होंगे, उसको सॉल्व कर लो। मैंने अपनी बारी में मेरे कोई जो भाई बहन थे उनकी कोई बुक्स पढ़ी हुई थी ECAT की, जो मुझे अच्छी लगी मैंने कर लिया, that's it. कोई ज़रूरत नहीं है स्पेसिफिक आपको कोई बुक मार्केट से लेने की। आप अगर लेना चाहे तो आप रैंडम जाके कोई भी ECAT की बुक ले लो सिंध बोर्ड के पैटर्न के अकॉर्डिंग। उसमें आपके पास टॉपिक्स लिखे होंगे सारे, समराइज किया हुआ होगा ना, पॉइंट्स की लिखे होंगे, उनको गो थ्रू कर लेना। उसके बाद MCQs लिखे होंगे उसको सॉल्व कर लेना। कोई स्पेसिफिक बुक नहीं है जिसके पीछे स्टूडेंट पढ़े हुए होते हैं, आप कोई भी ले लो बुक। अच्छा अब इसको देखो, एक Hyperbola की इक्वेशन है, ठीक है। कैसे पता चला आपको? यार इसमें वाई स्क्वायर देख लो नेगेटिव है, या तो एक्स स्क्वायर नेगेटिव होगा या वाई स्क्वायर नेगेटिव होगा। अब सॉल्व किस तरह करोगे? सबसे पहले आप x और एक्स स्क्वायर की टर्म एक साथ कर दो, इसी तरह वाई स्क्वायर और y की टर्म एक साथ कर लोगे। कॉन्सेप्ट वही है, इन दोनों में से आप 9 कॉमन लो। अच्छा इसमें से आप माइनस कॉमन लोगे, इसके y के साथ कुछ और तो नहीं लिखा हुआ ना, वाई स्क्वायर के साथ बस y minus लिखा हुआ है, तो माइनस आपने कॉमन ले लिया। जब इससे माइनस कॉमन लोगे पॉजिटिव हो जाएगा। उसके बाद तो यार वही काम है, आपने जैसे 4 को 2 से डिवाइड करो 2 आएगा, 2 का स्क्वायर जो है 4, उसको ऐड करवाओ, उसको सब्ट्रैक्ट करवाओ। इसी तरह यहाँ पे 6 को 2 से डिवाइड करो 3 आएगा, 3 का स्क्वायर 9 होता है, 9 ऐड करवाओ, 9 सब्ट्रैक्ट करवाओ। अब मैं डायरेक्ट वो आखिरी स्टेप लिख देता हूँ कि इन तीन पे फॉर्मूला होगा x minus 2 का होल स्क्वायर, 9 को -4 से करोगे -36, फिर इन तीन पे आप फॉर्मूला लग जाएगा y plus 3 का होल स्क्वायर, इस माइनस को इस -9 से करोगे पॉजिटिव 9 हो जाएगा।
-36 प्लस 9 हो जाएगा -27, -27 प्लस 18 होगा -9, उधर ले जाओ तो वो पॉजिटिव हो जाएगा, तो उधर जाके आपके पास 9 बच जाएगा। अब आपको पूरी इक्वेशन को 9 से डिवाइड करना है, आपने 9 से डिवाइड कर दिया, यहाँ पे नीचे बस 1 बच जाएगा। अच्छा, यहाँ पे नीचे है 9 बच जाएगा और यहाँ पे 1 बच जाएगा। That's it. आपको पता है कि जो पॉजिटिव टर्म है उसका डिनोमिनेटर ए स्क्वायर होता है, तो ए स्क्वायर यहाँ पे 1 है, बी स्क्वायर यहाँ पे 9 है। अगर आप सी स्क्वायर निकालोगे, सी स्क्वायर होता है a square plus b square hyperbola में, तो 9 प्लस 1 10 हो जाएगा। एच यहाँ पे 2 के बराबर है, के यहाँ पे -3 के बराबर है। पांचों वैल्यू आ गई, कुछ भी बोला जाए आप आसानी से उसको निकाल सकते हो। तो वही मेथड है जो आपने इसमें पढ़ा था, कोई नई चीज़ याद रखने की जरूरत नहीं है, कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, बस ये 4-5 स्टेप आपने करने हैं, आपका आंसर जो है ABC आ जाएगा। उसके बाद आपको एग्जाम में कोई एक चीज़ बोली जाती है, फोकस बोल देंगे, वर्टिसेस बोल देंगे, तो एक चीज़ तो आप निकाल सकते हो, इतना टाइम नहीं लगेगा। एक चीज़ मैं बता देता हूँ, मेरी लैपटॉप की बैटरी लो हो रही है, एक सेकेंड। हाँ, एक चीज़ ये है कि अगर आपको इसेंट्रिसिटी बोला जाए, मैंने कहा था इसेंट्रिसिटी थोड़ी चेंज होती है इसके अंदर, तो Hyperbola के अंदर इसेंट्रिसिटी का फॉर्मूला ये होता है स्क्वायर रूट 1 माइनस जो नेगेटिव वाला कोफिशिएंट है ना उसको आप नीचे लिखते हो। अब मैं इसको कैसे अंग्रेजी में लिखूं, मतलब आप खुद याद रख लेना, जो नेगेटिव वाला कोफिशिएंट है वो नीचे आएगा। तो देखो नेगेटिव वाला कोफिशिएंट क्या है, -1, मतलब वाई स्क्वायर के साथ क्या लिखा हुआ है, -1 लिखा हुआ है ना, तो यहाँ पे -1 नीचे आ जाएगा और पॉजिटिव वाला क्या है 9, वो ऊपर आ जाएगा। माइनस माइनस ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। 1 लिखो ना लिखो बात एक ही होती है, 1 प्लस 9 क्या होगा, 10 के बराबर हो जाएगा। वेरीफाई भी आप कर सकते हो, यहाँ पे c जो है वो √10 है और a यहाँ पे 1 है, तो इसेंट्रिसिटी c upon a होती है ना, तो √10 अपॉन 1 मतलब √10। तो Hyperbola में इसेंट्रिसिटी निकालने का तरीका ये होता है, आप लिखते हो 1 माइनस, उसके बाद डिनोमिनेटर में आप वो लिखते हो जो नेगेटिव कोफिशिएंट गिवन होता है और न्यूमरेटर में वो लिखते हो जो पॉजिटिव कोफिशिएंट गिवन होता है। Ellipse में आप लिखते थे ऊपर स्मॉल नीचे लार्ज, Hyperbola में आप इस तरह लिखते हो। ठीक है बच्चों, कोई इशू यहाँ तक नहीं है तो उसका स्क्रीनशॉट ले लो। अच्छा, मैंने आप लोगों को ये पहले भी चीज़ बताई थी, मुझे ये पक्का याद है कि मैंने आप लोगों को बताया हुआ है, या तो चैप्टर 5 में बताया होगा, नहीं चैप्टर 7 में नहीं बताया ना, चैप्टर 5 में मैंने बताया हुआ है, मुझे पक्का याद आ रहा है। मैंने चार चीज़ें आपको बताई थी अगर आप लोगों को याद हो, equation of tangent, equation of normal, slope of tangent, slope of normal. ये चैप्टर 5 में देख लेना, चार चीज़ें मैंने लाजमी आप लोगों को बताई होंगी। तो सवाल यहाँ पे वही है, आपको या तो Ellipse की दे देंगे इक्वेशन, Parabola की दे देंगे, Hyperbola की दे देंगे, सर्किल की दे देंगे, सवाल वही होगा कि इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकाल लो, स्लोप ऑफ टेंजेंट निकाल लो, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल निकाल लो या स्लोप ऑफ नॉर्मल निकाल लो। तो मेथड आप वहाँ पे देख लेना, मैं दोबारा रिवाइज कर देता हूँ कि मेथड ये होता है कि अगर आपके पास कोई भी इक्वेशन गिवन है, मैं एक लेट करते हैं Hyperbola की इक्वेशन। अच्छा, Hyperbola के अंदर ना दो किस्म के होते हैं, मैं ज़रा क्लियर कर दूं। Hyperbola के अंदर दो टाइप्स एक और भी आती हैं। एक होता है रेक्टेंगुलर Hyperbola, ये अच्छी मेरे जहन में आया है। रेक्टेंगुलर Hyperbola से रिलेटेड आपको दो तीन बातें पता होनी चाहिए। रेक्टेंगुलर Hyperbola ऐसा Hyperbola होता है कि जिसमें ए जो है वो बी के बराबर होता है। इसको आप कह सकते हो सेमी ट्रांसवर्स एक्सिस बराबर है सेमी कॉन्जुगेट एक्सिस के, क्योंकि ट्रांसवर्स एक्सिस की लेंथ 2a होती है ना, तो सेमी क्या हो जाएगा ए के बराबर, और ये होता है सेमी कॉन्जुगेट, या इन शॉर्ट आप बोल सकते हो कि जिसमें ए और बी बराबर है, तो उस वाले Hyperbola को आप क्या बोलते हो, रेक्टेंगुलर Hyperbola. अब इस Hyperbola के अंदर ये वाली चीज भी फॉलो होती है, क्या कि इसमें एसिम्प्टोट्स जो होते हैं ना, एसिम्प्टोट्स are perpendicular. जो भी रेक्टेंगुलर Hyperbola है उसके अंदर एसिम्प्टोट जो है वो परपेंडिकुलर होते हैं। एमसीक्यूज में ये वाला पॉइंट नॉर्मली कम पूछा जाता है, क्योंकि एनईडी वालों को पता है कि हमारे बच्चे सिंध बोर्ड के हैं, उनको ये वर्ड शायद उन्होंने सुना भी ना होगा, मैंने भी नहीं सुना था कभी, हालांकि बाकायदा ये बुक में बना हुआ है, Hyperbola में होता भी है, लेकिन नहीं पता था मुझे। तो ये वाला पॉइंट नॉर्मली कम ही पूछा जाता है, कम ही वो आपको देते हैं। ज़्यादातर रेक्टेंगुलर Hyperbola में ये वाला पॉइंट होता है कि ऐसा Hyperbola जिसके अंदर ए बी के बराबर है उसको आप रेक्टेंगुलर Hyperbola बोलते हो। लेकिन इस वाले पॉइंट को भी याद रखना इंपॉर्टेंट है, एसिम्प्टोट्स परपेंडिकुलर होते हैं। और तीसरा पॉइंट याद रखने के लिए कर लो कि रेक्टेंगुलर Hyperbola की इसेंट्रिसिटी जो है ना वो √2 के बराबर होती है। इसकी डेरिवेशन है, डेरिवेशन में जाने की जरूरत नहीं है। जब भी आपके पास रेक्टेंगुलर Hyperbola है ना, और पहचानने का तरीका बड़ा ईजी होता है रेक्टेंगुलर Hyperbola को, शुरू के जो दो केस होते हैं ना ज्यादातर उसका पूछ रहे होते हैं। अगर आप इस तरह देखो, एक रेक्टेंगुलर Hyperbola है, कहने का मतलब आपको दिखने में लग रहा है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट और वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट दोनों सेम है, साइन डिफरेंट है, वैसे तो दोनों सेम है ना, ये भी 1 ये भी 1, ठीक है। इस तरह भी रेक्टेंगुलर Hyperbola हो सकता है और इस तरह भी आ सकता है। ये रेक्टेंगुलर Hyperbola का एक्सिस अलोंग एक्स एक्सिस है, इसका अलोंग वाई एक्सिस है। तो इसमें भी देखो वाई स्क्वायर और एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, सेम है। या इस तरह भी हो सकता है, लेट कर लो 81, इस तरह कर लो, मैं कुछ भी हो सकता है ना, इसको कंसीडर कर लो 81 हो गया ये। तो ये भी रेक्टेंगुलर Hyperbola है क्योंकि वाई स्क्वायर और एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट यहाँ पे सेम है, जो आपने ऊपर देखा था वो सेम होते हैं, that's it. तो इस तरह आप पहचान सकते हो, ठीक है। कोई इशू यहाँ तक?
तो ये तो बात होगी रेक्टेंगुलर Hyperbola की। अच्छा, एक और Hyperbola आता है जिसको आप कहते हो कॉन्जुगेट Hyperbola, उसको भी जरा देख लो। कॉन्जुगेट किसी भी Hyperbola का आप कॉन्जुगेट निकालते हो, ठीक है। जैसे एक Hyperbola गिवन है x square upon a square minus y square upon b square. ये बहुत सिंपल केस है जब एक्सिस आपके अलॉन्ग एक्स एक्सिस है। अगर आपने इसका कॉन्जुगेट निकालना है तो इसका कॉन्जुगेट Hyperbola किस तरह निकालोगे? ट्रिक ये है कि आप लेफ्ट हैंड साइड को माइनस से मल्टीप्लाई करो, पूरी इक्वेशन को नहीं, लेफ्ट हैंड साइड को। तो जब इसको माइनस से मल्टीप्लाई करोगे पहली टर्म नेगेटिव, दूसरी वाली पॉजिटिव हो जाएगी, तो उसको मैं पहले लिख रहा हूं, ये इक्वेशन हो जाएगी। तो कैसे आपने निकाला? जो भी Hyperbola गिवन होगा उसकी लेफ्ट हैंड साइड को माइनस से मतलब वो पहली बात इस फॉर्म में कन्वर्ट हो, मतलब 1 इधर हो, ये सब चीजें हो। उसके बाद आप लेफ्ट हैंड साइड को माइनस से मल्टीप्लाई करना दोनों टर्म को, जो आपके पास Hyperbola आएगा वो बेसिकली कॉन्जुगेट Hyperbola होगा। कॉन्जुगेट Hyperbola का कॉन्सेप्ट ये होता है कि अगर आपके पास एक Hyperbola है ना, ये वाला, ये इसका ट्रांसवर्स एक्सिस है और ये इसका कॉन्जुगेट एक्सिस होगा। तो जो इस वाले Hyperbola का कॉन्जुगेट Hyperbola होगा ना, वो इस तरह बनेगा। उसमें जो इस वाले Hyperbola का कॉन्जुगेट था ना, वो इस वाले का ट्रांसवर्स एक्सिस हो जाएगा, और जो इस वाले Hyperbola का ट्रांसवर्स था वो दूसरे वाले Parabola का कॉन्जुगेट हो जाएगा। ये इतना आप समझ सकते हो कि अगर एक Hyperbola का ट्रांसवर्स एक्सिस दूसरे वाले Hyperbola का कॉन्जुगेट बन जाए या इसका कॉन्जुगेट दूसरे वाले Hyperbola का ट्रांसवर्स बन जाए तो उसको आप कॉन्जुगेट Hyperbola कहते हो। तो ये दो तीन पॉइंट है जो कॉन्जुगेट Hyperbola से रिलेटेड आपको याद होने चाहिए, ठीक है। अच्छा, तो मैं आप लोगों को बता रहा था इक्वेशन ऑफ टेंजेंट नॉर्मल वाला सीन, तो चैप्टर नंबर 5 में डिटेल से मैंने कवर किया था। जैसे आपको ये वाली इक्वेशन आ जाए जो अभी मैंने बताई थी, y square minus x square equal to 12, और आपको एक पॉइंट दे दें x comma Y कर लेते हैं, आपको बोला जाए इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकालो, ज़्यादातर सवाल ये होता है। तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकालने के लिए क्या करोगे आप, डिफ्रेंशिएट करोगे। जब आप इसका डेरिवेटिव मालूम करोगे तो इसका डेरिवेटिव आएगा ये, ठीक है, ये इसका डेरिवेटिव आ जाएगा, मतलब x upon Y, ये इसका डेरिवेटिव हो जाएगा। आप क्या करना है, इस डेरिवेटिव के अंदर पॉइंट पुट कर देना, लेट कर लो, मुझे पता नहीं है ना कोई इस Parabola के ऊपर पॉइंट, क्योंकि मुझे आइडिया नहीं है, कोई भी पॉइंट इस Parabola के ऊपर दिया जाता है, मैं x1 y1 कह देता हूँ। तो पॉइंट आप इसके अंदर पुट करना, जो भी आपके पास इधर आएगा ना वो बेसिकली स्लोप होगा टेंजेंट लाइन का। तो स्लोप और पॉइंट आपको पहले गिवन था, आप स्लोप पॉइंट फार्मूला लगाना, आपके पास इक्वेशन आ जाएगी टेंजेंट की। इसी तरह स्लोप ऑफ टेंजेंट तो डायरेक्ट आ गया था, स्लोप ऑफ नॉर्मल निकालना हो तो आपको पता है इसको रेसिप्रोकल करो, नेगेटिव करो, स्लोप ऑफ नॉर्मल आ जाता है। तो आप चैप्टर 5 देख लेना, उसमें मैंने कवर किया था। कोई भी आपके पास कर्व हो, मेथड सेम रहता है, सब में आप डिफ्रेंशिएट करते हो, पॉइंट पुट करते हो और उसी मेथड से सॉल्व करते हो।
अच्छा, अब एक टॉपिक होता है जिसको आप बोलते हो पैरामेट्रिक इक्वेशन। ये एग्जैक्ट पूछी जाती हैं, इससे रिलेटेड कोई सवाल वो देते नहीं है नॉर्मली आपको। पैरामेट्रिक इक्वेशन जो चार आपके पास कर्व है ना, उन सब की पैरामेट्रिक इक्वेशन आपको याद करनी पड़ेगी। सबसे पहले बात करते हैं सर्किल की। सर्किल की पैरामेट्रिक इक्वेशन होती है x equal to r cos theta, y equal to r sin theta। जब सर्किल की इक्वेशन ये वाली लटकी हुई है, मतलब जनरल स्टैंडर्ड फॉर्म में जब सेंटर ओरिजिन के ऊपर होता है ना, ये वाली जो सर्किल की इक्वेशन है, तो इसमें पैरामेट्रिक इक्वेशन ये होती है। अगर वो एच के वाला केस होगा ना तो फिर पैरामेट्रिक इक्वेशन ये हो जाएंगी, मतलब आप एच ऐड कर दोगे, h plus r sine theta। और अगर वो जनरल फॉर्म वाला केस होगा, मतलब जनरल फॉर्म में अगर आपको गिवन होगा तो फिर माइनस जी ऐड कर दोगे एच की जगह, ये क्या होगा नीचे, एच की जगह माइनस जी लिख दोगे, के की जगह माइनस एफ लिख दोगे, ठीक है। तो ये नॉर्मली आता नहीं है, नॉर्मली ये पूछ रहे होते हैं वो, तो इसलिए मैंने आपको ये बता दिया, इसको याद कर लो। अब आ जाओ आप Parabola के ऊपर। Parabola की पैरामेट्रिक इक्वेशन क्या होती है उसको नोट कर लो, x equal to a t square, y equal to 2at। Exam में ज़्यादातर ये पूछा जाता है कि आपको पैरामेट्रिक इक्वेशन दे देंगे, जैसे ये दो इक्वेशन दे देंगे और बोलेंगे किसकी पैरामेट्रिक इक्वेशन है, आप बता देना Parabola की है। इसी तरह Ellipse पे आ जाओ। Ellipse और सर्किल की काइंड ऑफ सिमिलर होती है, बस Ellipse में आपको पता है ए बी आ जाता है, तो वही इक्वेशन है, बस आर की जगह आप एक जगह ए लिख दोगे, एक जगह बी लिख दोगे, तो इन इक्वेशन को आप बोलोगे पैरामेट्रिक इक्वेशन ऑफ Ellipse. और फिर एंड पे है Hyperbola. Hyperbola की पैरामेट्रिक इक्वेशन हो जाएगी x equal to a sec theta, y equal to b tangent theta। ये Hyperbola की पैरामेट्रिक इक्वेशंस होती हैं। पैरामेट्रिक इक्वेशन का कॉन्सेप्ट ये होता है कि जिसमें आपने जितनी इक्वेशन देखी है वो x और y की फॉर्म में होती है ना। पैरामेट्रिक में होता है कि वो किसी तीसरे वेरिएबल की फॉर्म में होती है, जैसे x जो है वो थीटा की फॉर्म में, y जो है वो थीटा की फॉर्म में, इधर x t की फॉर्म में, y भी t की फॉर्म में, तो इन वाली इक्वेशंस को आप पैरामेट्रिक इक्वेशन कह रहे होते हो, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो इसका। अब कंडीशन ऑफ टेंजेंसी का टॉपिक है, बाकी हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। कंडीशन ऑफ टेंजेंसी मैंने Ellipse की तो आप लोगों को बताई, सॉरी सर्किल की तो बताई भी है, बाकी जो है उनको देख लो। असल आपको याद रखना है स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है। नॉर्मली वो स्टैंडर्ड फॉर्म ही देते हैं क्योंकि दूसरी वाली मुश्किल हो जाती है। कंडीशन ऑफ टेंजेंसी, इसका मतलब क्या होता है मैंने पहले भी बताया था कि भाई एक स्ट्रेट लाइन होती है जिसको हम लेट करते हैं स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म में। क्या आपकी स्ट्रेट लाइन है y equal to mx plus c। अब ये डिफरेंट कर्व पे टेंजेंट है, सर्किल पे टेंजेंट होगी, Ellipse पे या बाकी पे टेंजेंट होगी, तो फिर क्या होगा यार, बाकियों को ब्लर हो रहा है क्या? 5 मिनट का टॉपिक रह गया बस। तो लेट कर लो, अगर सर्किल पे ये टेंजेंट है तो ये कंडीशन मैंने पहले भी बताई हुई है, सर्किल की आप ये वाली इक्वेशन लेट करोगे और एग्जाम में यही बोली जाती है, वो चेंज नहीं करेंगे क्योंकि आप लोगों को मसला होगा।
चेंज नहीं करेंगे वो। तो अगर ये स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है और ये स्ट्रेट लाइन इस सर्किल के ऊपर टेंजेंट है, तो कंडीशन मैंने आपको बताई थी सी स्क्वायर बराबर होगा r square 1 plus m square के। बात करते हैं Parabola की, बहुत ही इजी कंडीशन ऑफ टेंजेंसी है। अच्छा, Parabola की स्टैंडर्ड फॉर्म आप ये वाली लोगे, y square equal to 4ax, तो इसकी कंडीशन होती है c equal to a upon m। फिर अगर आप बात करो Ellipse की, Ellipse और Hyperbola की सिमिलर होती है। अच्छा, Ellipse की कौन सी इक्वेशन, वही जो एक्स एक्सिस वाली है, और कंडीशन, अच्छा ये सब कंडीशंस हैं, ये वाला कॉलम में इनकी स्टैंडर्ड फॉर्म मैंने लिखी हुई है और इसमें मैं कंडीशन लिख रहा हूँ, ये आपको असल में याद रखनी है। तो Ellipse की कंडीशन होती है c square equal to a square m square plus b square. अच्छा, इसमें जैसे इसमें c equation straight line का वाई इंटरसेप्ट है, m जो है वो स्ट्रेट लाइन का स्लोप है, और r जो है वो आप सर्किल से निकाल लोगे। इसी तरह इसमें c जो है, c और m तो स्ट्रेट लाइन का है, a जो है वो आप Parabola से निकाल लोगे। इसी तरह c m straight line से, a square b square आप Ellipse से निकाल लोगे। और आखिरी वाला केस है Hyperbola का। Hyperbola की भी स्टैंडर्ड फॉर्म आप ये वाली लोगे। जो भी मैंने आपको टेबल लिखवाया ना, उन टेबल का जो पहला वाला केस था उसमें जो फॉर्म थी वो वाली हम कंसीडर कर रहे होते हैं, ठीक है। तो इसमें कंडीशन वही है जो Ellipse की है, बस दरमियान में आपको पता नेगेटिव आ जाता है बस। ये सब कंडीशन है जो आपको याद रखनी है। इनके सवाल एज it is ज्यादातर पूछे जाते हैं कि आपको बोलेंगे भाई ये स्ट्रेट लाइन है, ये Ellipse है, कंडीशन बताओ, ये कंडीशन है इसकी। या तो इस तरह पूछ लेते हैं, या दूसरा ये होगा कि वो आपको लेट कर लो एक स्ट्रेट लाइन देंगे ये वाली y equal to 2x plus k, अगर स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म में नहीं कन्वर्ट तो पहले कन्वर्ट कर लेना उसको, ठीक है। और एक Ellipse की इक्वेशन दे देंगे x square upon 4, नहीं एक्स स्क्वायर हाँ कर लो, वाई स्क्वायर अपॉन 2 ये दे दिया। वो आपको बोलेंगे कि स्ट्रेट लाइन इस Ellipse के ऊपर टेंजेंट है, k की वैल्यू निकालो, ठीक है। कंडीशन दे देंगे स्ट्रेट लाइन टेंजेंट है Ellipse के ऊपर, k की वैल्यू निकालो जो यहां पे k आ रहा है। तो आपने बस कंडीशन ऑफ टेंजेंसी कंसीडर करनी है। यहां पे c क्या है, k के बराबर, तो ये हो जाएगा k square. फिर कंडीशन होती है a square, a square यहां पे 4 के बराबर है तो यहां पे 4 आ जाएगा। फिर है m square, slope यहां पे 2 है, 2 का स्क्वायर 4, 4 हो जाएगा, plus b square, b square यहां पे 2 है, ठीक है, तो ये हो जाएगा 18। आप रूट ले लेना, k की वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस रूट 18। तो या तो इस तरह कंडीशन का सवाल आ सकता है, या वो एज it is direct आपसे कंडीशन पूछ लेंगे। That's it बच्चों, चैप्टर नंबर 8 कंप्लीट। कोई सवाल है तो पूछ लो।